कैसे हैं दोस्तों आप लोग? तो आज हम बनाने जा रहे हैं बिना मसाला वाली सब्जी, बिल्कुल अनमोल सब्जी और स्वादिष्ट सब्जी। जो लोग मसाला कम खाते हैं उनके लिए स्पेशल सब्जी आज मैं आपके लिए लाया हूं। तो चलिए, एक हमने पत्ता गोभी लच्छेदार काट लिए हैं और साथ में काटे हैं हमने दो गाजर, वो भी लच्छे वाली। अब इसको काट के धो के रख लिए हैं। अब यहाँ पे हमने धनिया पत्ता काटे हैं, दो प्याज लच्छे वाली काटे हैं और पाँच छः हरी मिर्च फाड़ के रख लिए हैं। यहाँ एक बड़ी साइज की हमने टमाटर जो चॉप काट के रख लिए हैं। चलिए एक कढ़ाई ले लेते हैं और भट्टी को जला लेते हैं। चूल्हा को जलाने के बाद लगभग इसमें 20 से 30 ग्राम, लगभग दो चम्मच से तीन चम्मच हमने सरसों को तेल डाल दिए हैं। और सरसों को तेल गर्म होने के बाद हमने एक चम्मच जो है जीरा यहाँ पे साबुत ऐड किए हैं। और जीरा चटक जाने के बाद हम यहाँ पे जो हरी मिर्ची है वो भी ऐड कर दिए हैं। हरी मिर्ची को भी थोड़ा चला लेंगे और चलाने के बाद यहाँ हम डालेंगे दोस्तों प्याज, जो हमने प्याज बिल्कुल कट करके रख लिए थे लंबे लंबे बिल्कुल बारीक, उसे हम यहाँ डाल लेंगे। और डालने के बाद इन्हें भी हम चला लेंगे। और चलाने के बाद इसको ज़्यादा भूनना नहीं है और ज़्यादा पकाना नहीं है। यहीं पे जो हम पत्ता गोभी और गाजर धो के रख लिए थे उसे भी यहाँ ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद इसे हम चलाएंगे और आंच बिल्कुल कम रखना है दोस्तों, ज़्यादा आंच यहाँ नहीं करना है, नहीं तो ये जल जाएगा, क्योंकि बिना पानी की सब्जी है, इसमें पानी नहीं पड़ेगा, बिल्कुल एक बूंद भी पानी नहीं पड़ेगा। ये बिना पानी की सब्जी है। तो इसी तरीके से आपको चलाना है, बिल्कुल आसान तरीके से इसको चलाते हुए कम मीडियम आंच में इसको रखना है दोस्तों। साथ ही हमने यहाँ ऐड किया है आधा चम्मच हल्दी पाउडर और साथ ही हमने ऐड किया है स्वाद अनुसार नमक। नमक जिस हिसाब से आप खा सके उसी हिसाब से नमक डालिए, ज़्यादा या कम आपके हिसाब से। तो दोस्तों इसको हम चला लेते हैं और चलाते हुए अब देख लीजिए ये थोड़ा थोड़ा पानी भी छोड़ रहा है दोस्तों। पत्ता गोभी में पानी अक्सर छोड़ता है, तो इसको कम मीडियम आंच में पकाना है। ये पानी से ही ये पक जाएगा, इसमें ऊपर से पानी नहीं डाला जाएगा। अब इसको हम चलाते हुए हम इसको ढक देते हैं और लो मीडियम आंच में ही इसको रखना है। ज़्यादा तेज आंच करेंगे जल जाएगा। अब दो से तीन मिनट ढकने के बाद इन्हें हम ढक्कन हटा लेते हैं थाली से जो ढके थे। अब फिर इनको चलाएंगे। इसी क्रम को जारी रखना है दोस्तों।
ढकते हुए इसको चलाना है, फिर इसको हटा लेना है। अब देख लीजिए नॉर्मल हो चुका है, थोड़ी सी कसर है इसमें, थोड़ा सा इसको हम फिर ढक देते हैं। और ढकने के बाद दो तीन मिनट के बाद इसे हम निकाल देते हैं ढक्कन को और फिर चलाते हैं तो देख लीजिए पानी ख़त्म है, पानी बिल्कुल नहीं है इसमें, एक बूंद भी पानी अब नहीं है। अब इसको आराम आराम से पका लीजिए। बिल्कुल जो लोग मिर्चा बिल्कुल खाना नहीं पसंद करते, जिनके पेट में थोड़ी प्रॉब्लम है, उनके लिए बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी है। और यहीं पे जो टमाटर हमने काट के रख देते थे वो भी हम यहाँ डाल लेते हैं। और टमाटर डालने के बाद दोस्तों एक चीज़ यहाँ ज़रूर डालना है, धनिया। जो धनिया स्वाद के लिए बहुत बढ़िया होता है, क्योंकि ये तो बिना मसाले की है, तो इसमें बहुत ही स्वाद और लाजवाब स्वाद बनता है दोस्तों। एक बार आप बना के देखिए, आपकी पेट की जितनी समस्या है ये सब्जी खाते रहिए, बिल्कुल सब गायब हो जाएगा। बिना मसाले की एक भी मसाला यूज नहीं है इसमें। और थोड़ा सा ये और पकेगा और इसको हम थोड़ा चलाते हुए लो मीडियम आंच में ही चलाना है। और यहाँ हमने जो हरी प्याज लिए हैं दोस्तों, हरा प्याज से बहुत ज़्यादा स्वाद आता है। और थोड़ा सा धनिया हमने डाल के अब इन्हें हम एक बाहर निकाल लेते हैं। जो हम बाहर निकाल लेते हैं बड़ी सी एक बॉल लेके, और चलिए हम परोस के दिखाते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट है। देखिए हम रोटी के साथ इन्हें हम खा रहे हैं। कैसी लगी वीडियो जरूर बताएं।